विष्णु भगवान ने पृथ्वी को किस समुद्र से निकाला था जबकि समुद्र पृथ्वी पर ही है। बचपन से मेरे मन में भी ये सवाल था कि आखिर कैसे पृथ्वी को समुद्र में छिपा दिया जबकि समुद्र पृथ्वी पर ही है। हिरण्यकश्यप का भाई हिरण्याक्ष ने पृथ्वी को ले जाकर समुद्र में छिपा दिया था। फलस्वरूप भगवान ने सूकर का रूप धारण करके हिरण्याक्ष का वध किया और पृथ्वी को पुनः उसके कक्ष में स्थापित कर दिया। इस बात को आज के युग में एक अंतकथा के रूप में लिया जाता था। लोगों का ऐसा मानना है कि ये सरासर गलत है और मनगढ़ंत कहानी है। लेकिन नासा के एक खोज के अनुसार अखोल विज्ञान की दो टीमों ने ब्रह्मांड में अब तक खोजे हुए पानी के सबसे बड़े और सबसे दूर के जलाशय की खोज की है। जलाशय का पानी हमारी पृथ्वी के समुद्र के एक सौ चालीस अरब गुना पानी के बराबर है जो बारह मिलियन से अधिक प्रकाश वर्ष दूर है। जाहिर सी बात है कि उस राक्षस ने पृथ्वी को इसी जलाशय में छुपाया होगा। उसे आप भवसागर भी कह सकते हैं। क्योंकि हिंदी शास्त्र में भवसागर का वर्णन किया गया है। जब मैंने ये खबर पढ़ा तो मेरे भी भ्रम दूर हो गया और अतः मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो इस ब्रह्मांड के रचयिता हैं उसके मर्जी से ब्रह्मांड चलता है। उसकी शक्तियों की थाह लगाना एक तुच्छ मानव के वंश की बात नहीं है। मानव तो अपनी आंखें से उसके विराट स्वरूप को भी नहीं देख सकता। कुछ बेवकूफ उन्हें ये लगता है कि हमारा देश और यहाँ की सभ्यता गंवार है। जिन्हें लगता है कि नासा ने कह दिया तो सही ही होगा। उन्हें ये लगता है कि भारत की सभ्यता, भारत का धर्म और ज्ञान विज्ञान सबसे पीछे है। उनके लिए ये बता दूं कि सभ्यता, ज्ञान, विज्ञान, धर्म, सम्मान भारत से ही शुरू हुआ है। अगर आपको इस पर भी सवाल करना है तो आप इतिहास खंगाल कर दीजिए। जिस सभ्यताओं की मान कर आप अपने ही धर्म पर सवाल कर रहे हैं उनके देश में जाकर देखिए उनके भगवान तथा धर्म की कोई सवाल नहीं करता। बल्कि उन्होंने अपने धर्म का इतना प्रचार किया है कि मात्र दो हजार साल में ही आज संसार में सबसे ज्यादा ईसाई हैं और आप जैसे बेवकूफों को धर्म परिवर्तन कराते हैं और आप बेवकूफ हैं जो खुद अपने ही देश और धर्म पर सवाल करते हैं। अगर उनकी तरह आप के भी पूर्वज बंदर थे तो आप का सवाल करना तथा ईश्वर पर तर्क करना सर्वदा उचित है। कौन होता है नासा जो हमें ये बताएगा कि आप सही हैं या गलत। हिंदू धर्म कितना प्राचीन है उसका अनुमान भी नहीं लगा सकता नासा। जब इंग्लैंड में पहला स्कूल खुला था तब भारत में लाखों गुरुकुल थे और लाखों साल पहले चार वेद और अठारह पुराण लिखे जा चुके थे। अब भारत में प्राचीन राजप्रथा चल रही थी।
तब ये लोग कपड़े पहनना भी नहीं जानते थे। तुलसीदास जी ने तब सूर्य की दूरी के बारे में लिख दिया था, जब दुनिया को दूरी के बारे में ज्ञान ही नहीं था। आलोक शास्त्र के सबसे बड़े वैज्ञानिक आर्यभट्ट जो भारत के थे। उन्होंने दुनिया को इस बात से अवगत कराया कि ब्रह्मांड क्या है, पृथ्वी का आकार और व्यास कितना है। और आज अगर कुछ मूर्ख विदेशी संस्कृति के आगे भारत को झूठा समझ रहे हैं तो उनसे बड़ा। और द्रोही कोई नहीं हो सकता। ये अपडेट करना आवश्यक हो गया था। उसके मन में ईश्वर के प्रति शंका है। जो वेद और पुराणों को बस एक मनोरंजन का पुस्तक मानते हैं, उनके लिए शास्त्र कहता है। भगवान विष्णु के प्रति प्रीति नहीं करने वाला अस्नेही या विरोधी, इसे ईश्वर विरोधी भी कहा गया है। ऐसे परमात्मा विरोधी व्यक्ति मृतक के समान है। ऐसे अज्ञानी लोग मानते हैं कि कोई परमात्मा है ही नहीं। जब परमात्मा है ही नहीं तो यह संसार स्वयं ही चलायमान है। हम ही सारे भाग्य के निर्माता हैं, हम ही संसार चला रहे हैं, हम जो करते हैं वही होता है। अविद्या से ग्रस्त ऐसे ईश्वर विरोधी को मृतक के समान है। जो बगैर किसी आधार और तर्क के ईश्वर को नहीं मानते, उन्होंने ईश्वर के नहीं होने का कई कुतर्क एकत्रित कर लिए हैं। दिन और रात का सही समय पर होना। सही समय पर सूर्य ग्रस्त और उदय होना, पेड़ पौधे, अणु परमाणु तथा मनुष्य की मानसिक की कार्यशैली का ठीक ढंग से चलाना, ये अनायास ही नहीं हो रहा है। जीवन के अंदर चेतना कहाँ से आता है? हर प्राणी अपने जैसा ही बीज कैसे उत्पन्न करता है? शरीर की बनावट उसके जरूरत के अनुसार ही कैसे होता है? बिना किसी निराकार शक्ति के ये अपने आप होना असंभव है। और अगर आप भी ईश्वर और वेद पुराण के प्रति तर्क करना है तो उसके जीवन का कोई महत्व नहीं है।